गुड मॉर्निंग इस्टूडेंट्स अभी तब हमने प्रिप्रेशन ओफ एल्कोहल पढ़ा है एली फैटिक की भी पढ़ी है उसमें और हमने एरोमाटिक में फिनोल पढ़ा है आज उसी से रिलेटेड कुछ कनवर्जन है जो हम इस किलास में सोल्व करेंगे जिसे कि ना बच्चों को ढोला सकता है कि कनवर्जन क्या होता है किसी की फर्स्ट कनवर्जन आता है हमारा वन डिगरी अलकोहल को हमने चेंज करना होता है सेकंड डिगरी अलकोहल में इससे पहले formula बता हो, one degree alcohol का formula होता है, CH3, CH2, OH and second degree होती है, CH3, C, CH3, H and OH तो इसको इसमें करना है, देखो खेल खेल में हम कैसे reaction कर जाते हैं इसमें मैंने O लगा दिया, ये दोनो H ना इसके साथ मिला दो और H2O को हटा दो क्या बना, CH3 बना, ये carbon बचा और ये CH2 बचा, ये पूरे का पूरा, ऐसे लिख दिया अब हम मैंने आप लोगों को class में RNGX बताया था, green node region जिसको बोलते हैं ये R हमारा यहां जाता है, और MGX पूरे का पूरा O पर जला जाता है तो क्या reaction बनती है, CH3, C, R, H, N, O, N, G, X अब हम इस पर क्या करते हैं, HOH लगा देते हैं, तो यहां से ये MGX और OH हट जाता है पूरे का पूरा क्या remove कर देता है, MG, OH, X हटा देता है और ये H कहां चला जाता है, O के पास चला जाता है, बन जाता है हमारा CH3, C, R, H, N, O, H कौन से डिगरी का है, बन डिगरी का है, इसी के जैसा हम अब सेकंड करते हैं अब हमने जो हमारा सेकंड डिगरी अलकोहल है, इसको हम चेंज करते हैं, थर डिगरी अलकोहल में second degree alcohol का formula क्या होता है जब carbon के पास दो alkyl group हो और एक OH group हो third degree में क्या होता है जब carbon के पास तीनों ही alkyl group हो और एक OH group हो इसको इसमें convert करना है बच्चो मैं यहां से यह H और यह H हटात देती हूँ इसका dehydrogenation कर देती है इनकी hydrogen remove कर देती हूँ यहां से भी bone तोटता है यहां से भी बीच में हो जाता है double bone CH3 C, CO, CH3 इसको हम acetone बोलते है अब हम इस पर क्या लगाते हैं फिर से लगाते हैं R, M, G, X फिर क्या होता है यह M, G, X कहां आ जाता है O के पास और यह बच्चो R कहां चला जाता है C के पास क्या बना CH3, CO, M, G, X CH3, and CS3 simple हमने क्या कर दी hydrolysis यानि कि H, O, H H, O, H करने से क्या होता है यह बाला M, G, X किसके साथ हड़ जाता है H किस बाले O, H के साथ क्या remove कर देता है M, G, O, H, X और यह H कहां चला जाता है इस बाले कार्बन के पास क्या बन जाता है CH3, C, CH3, CH3, and O, H यही बच्चो थर्ड इगरी का लपहल है अगर आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो मेरे चानल को लाइक करें सब्सक्राइब को जितना हो सकता है किसी बच्चे को डाउट है तो कमेंट कर सकता है मुझे आप लोगों करेपलाई कर देने हैं इससे अलग कोई रेक्षेन पूछनी हो वो रेक्षेन भी आप लोगों हमेरे से पता कर सकते हैं थैंक्यू और हम नाइस टेर